चलिएगा दोस्तों, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये आपके सामने ओपन अप हो गया है। यहाँ देखिएगा इसको जारी किया गया है अध्यक्ष चयन समिति कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश कोंडागांव छत्तीसगढ़ के द्वारा। यहाँ पे देखिएगा मुख्य रूप से डिटेलिंग की गई है। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की जो अंतिम तिथि है यहाँ पे वो है पच्चीस तीन दो हज़ार बाईस तक, यानी कि देखिएगा प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इसके पश्चात देखिएगा कौशल परीक्षा की तिथि तथा साक्षात्कार की तिथि जो है बाद में सूचित की जाएगी। तो देखिए उसका जब भी अपडेट आएगा उसके बारे में आपको जानकारी दे दूंगा। यहाँ पे मुख्य रूप से देखिएगा यहाँ पर नीचे जानकारी दी गई है कि जिला एवं सत्र न्यायालय कोंडागांव के अंतर्गत राजस्व जिला नारायणपुर के लिए निम्नानुसार जो है सहायक ग्रेड तीन यानी कि असिस्टेंट ग्रेड तीन के कुल आठ पदों की सीधी भर्ती हेतु बस्तर संभाग के स्थानीय उम्मीदवारों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। मात्र देखिएगा बस्तर संभाग में जितने भी जिले हैं वहाँ के उम्मीदवार जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे दिया गया है यह स्पष्ट किया जाता है कि बस्तर संभाग के बाहर के आवेदकों के आवेदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा, चीज़ों को क्लियर कर दिया गया है। आगे देखिए यहाँ पे पद का नाम दिया गया है सहायक ग्रेड तीन और उसका पूरा विवरण दिया गया है। वर्गवार देखिएगा कुल मिलाकर पदों की संख्या आठ है। आगे देखिएगा भर्ती के नियम एवं शर्तें। सबसे पहले देखिएगा सहायक ग्रेड तीन पद के लिए यहाँ पे वेतनमान जो है वो है छत्तीसगढ़ वेतन पुनरीक्षण नियम 2017 के अंतर्गत वेतन मैट्रिक्स के लेवल देखिएगा चार के अंतर्गत आपको दिया जाएगा, जो कि पे स्केल दिया है उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेकर बासठ हज़ार तक। टिप देखिएगा परिवीक्षा अवधि जो कि तीन वर्षों की होती है उसको मेंशन किया गया है। प्रथम वर्ष में आपको उस पद के वेतनमान के न्यूनतम जो है सत्तर प्रतिशत, द्वितीय वर्ष में उस पद के वेतनमान के अस्सी प्रतिशत, तृतीय वर्ष में उस पद के वेतनमान के नब्बे प्रतिशत जो है स्टाइफंड के रूप में दिया जाएगा। परंतु देखिएगा परीक्षा अवधि में स्टाइफंड के साथ अन्य भत्ते कार्यरत अन्य कर्मी यानी कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय की तरफ आपको मिलते रहेंगे। आगे देखिएगा ख पॉइंट परीक्षा अवधि की समाप्ति पर जब वह सेवा या पद पर स्थायी किया जाता है तब शासकीय सेवा का वेतन उस सेवा या पद को लागू समयान का न्यूनतम नियत किया जाएगा। तो देखिए मुख्य यही जानकारी दी गई यहाँ पे। अब देखिएगा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात शैक्षणिक योग्यता। इसमें देखिएगा पहला पॉइंट किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अनारक्षित वर्ग के लिए 45 प्रतिशत अंकों तथा आरक्षित वर्ग के लिए 40 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। दूसरा देखिएगा यहाँ पे दिया गया है छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश मुद्र लेखन बोर्ड या शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी अन्य समकक्ष बोर्ड द्वारा हिंदी मुद्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र, यहाँ देखिएगा सर्टिफिकेट मांगा है। तीसरा चीज देखिएगा विश्वविद्यालय या राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से diploma in computer application DCA प्रमाण पत्र के साथ एमएस वर्ड तथा इंटरनेट का न्यूनतम कंप्यूटर ज्ञान होना चाहिए। आगे देखिएगा दोस्तों आयु सीमा पात्रता की अन्य शर्त यानी कि आयु सीमा क्या रहेगी, तो इसको मैं क्लियर कर दूं। सेकंड पॉइंट में ये तो क्लियर किया गया है आयु सीमा जो है पच्चीस दो दो हज़ार बाईस को देखिएगा न्यूनतम अठारह वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम जो है एक जनरल कैंडिडेट के लिए देखिएगा चालीस वर्ष रहेगा और विभिन्न वर्गों को जोड़कर वो पैंतालीस वर्ष तक आपको एज लिमिट मिलने वाला है। आगे देखिएगा दोस्तों नियुक्ति हेतु चयन विधि एवं प्रक्रिया सहायक ग्रेड तीन के लिए देखिएगा सबसे पहले आपको कौशल परीक्षा होने वाला है। इसमें क्या रहेगा देखिए उम्मीदवारों को लगभग ढाई सौ शब्द की हिंदी गद्यांश को निर्धारित समय 10 मिनट की सीमा में शुद्धता से कंप्यूटर में टाइप करना होगा। प्रत्येक त्रुटि के लिए एक अंक आपका काट लिया जाएगा, जो हेडिंग, बोल्ड, पैराग्राफ, सेटिंग तथा टाइप की प्रत्येक अशुद्धि के लिए भी होगा। कौशल परीक्षा ढाई सौ अंक का होगा। देखिएगा क्लियर कर दिया गया है। इसी में देखिएगा सेकंड पार्ट साक्षात्कार होगा, जिसके लिए आपको देखिएगा पच्चीस अंक मिलना है। इसमें देखिएगा नोट एक, कौशल परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर प्रवीण सूची तैयार कर एक पद हेतु पांच उम्मीदवारों को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा। अंतिम अभ्यर्थी के समान अंक होने पर उसे भी साक्षात्कार हेतु आहूत किया जाएगा। दूसरा देखिएगा कौशल परीक्षा में साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के योग के आधार पर मेरिट सूची जो है तैयार की जाएगी, जिसके आधार पर अंतिम चयन किया जाएगा। समान अंक होने की स्थिति में जिस अभ्यर्थी की उम्र अधिक होगी उसे वरीयता प्रदान की जाएगी। तीसरा देखिएगा अनुभव प्राप्त अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी, जिसके लिए प्रमाण पत्र आवश्यक होगा। चौथा पॉइंट देखिएगा चयन हेतु अभ्यर्थी की पात्रता या अपात्रता के संबंध में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार जो है जिला एवं सत्र न्यायाधीश कोंडागांव को होगा। इसी में पांचवा पॉइंट देखिएगा चयनित उम्मीदवारों को कार्यभार ग्रहण करते समय समस्त प्रमाण पत्रों की मूल प्रति प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। छठवां पॉइंट, चयन प्रक्रिया के संबंध में जिला एवं सत्र न्यायाधीश कोंडागांव का निष्कर्ष जो है अंतिम व बंधनकारी होने वाला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब देखिए दोस्तों आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की प्रक्रिया के बारे में बात कर लेते हैं। पहला देखिएगा आवेदन पत्र इस विज्ञापन के साथ संलग्न प्रारूप में प्रस्तुत किए जा सकेंगे। पूर्णतः भरे हुए आवेदन पत्र पच्चीस तीन दो हज़ार बाईस जो कि लास्ट डेट है कि संध्या पाँच बजे तक बंद लिफाफे में, जिस पर आवेदित पद सहायक ग्रेड तीन पदों पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र लिखा हो एवं जिला एवं सत्र न्यायाधीश कोंडागांव छत्तीसगढ़ के नाम से रजिस्टर्ड डाक द्वारा अथवा स्वयं कार्यालयीन समय में उपस्थित होकर पेश कर सकते हैं आप लोग। दिनांक पच्चीस तीन दो हज़ार बाईस की संध्या पाँच बजे के उपरांत प्राप्त होने वाले आवेदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। आवेदन पत्रों के साथ जो है शैक्षणिक योग्यता, जाति प्रमाण पत्र, स्थायी निवास प्रमाण पत्र, रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र आदि से संबंधित प्रमाण पत्र की अभिप्रमाणित छह प्रतियां संलग्न करना आवश्यक है। ये डॉक्यूमेंट सबको अटैच करके भेजने हैं, ध्यान रखिएगा। दूसरा पॉइंट देखिएगा, आवेदन का प्रारूप एवं अन्य जानकारी जिला न्यायालय कोंडागांव के वेबसाइट पर जो है उपलब्ध है, जहां से आवेदन पत्र का प्रारूप एवं अन्य जानकारियां प्राप्त किया जा सकता है। देखिएगा आवेदन पत्र का प्रारूप जो है इस पीडीएफ के नीचे दिया गया है, जिसे मैं आपको शेयर कर दूंगा TELEGRAM ग्रुप में। तीसरा पॉइंट देखिएगा, ऐसे अभ्यर्थी जो शासकीय अशासकीय संस्था में सेवारत हैं, उन्हें अपने नियोक्ता या विभाग प्रमुख को उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति या अनामति प्रमाण पत्र संलग्न करना आवश्यक होगा। चौथा पॉइंट देखिएगा, आवेदन पत्र के साथ स्वयं का पूर्ण नाम एवं पता लिखे हुए दो लिफाफे प्रत्येक पर पांच की डाक टिकट चस्पा करते हुए आवश्यक रूप से संलग्न करें तथा दो पासपोर्ट साइज फोटो जो है पृथक से भेजें। पांचवा पॉइंट, डाक द्वारा भेजे गए आवेदन पत्रों के विलंब से प्राप्त होने या नहीं प्राप्त होने की जवाबदारी इस कार्यालय की नहीं होगी और इस संबंध में कोई आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। छठा पॉइंट देखिएगा, विज्ञापन में दी गई निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र स्वीकार किए जाएंगे, प्रारूप से भिन्न आवेदन पत्र निरस्त किए जा सकते हैं। सातवां पॉइंट देखिएगा, कौशल परीक्षा में साक्षात्कार के लिए अभ्यर्थी को स्वयं के व्यय पर परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होना होगा, जिसके लिए इस कार्यालय से कोई यात्रा भत्ता देय नहीं होगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। देखिएगा दोस्तों, इस पीडीएफ के लास्ट में जाएंगे तो आपको आवेदन पत्र का प्रारूप मिल जाएगा सहायक ग्रेड तीन के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु। तो इसको बहुत ही ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है और उतने ही सावधानीपूर्वक भर देना है और निम्नलिखित एड्रेस पर जो पर्टिकुलर डेट के अंदर इसको भेज देना है। देखिएगा विलंब मत करिएगा, जल्द से जल्द इसे भेज दीजिए।
और देखिएगा, अगर हम लास्ट में बता दूं, अगर आप इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं तो इसे आप हमारे TELEGRAM ग्रुप में प्राप्त कर पाएंगे। और अगर आप हमारे TELEGRAM के साथ नहीं जुड़े हुए तो उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ साथ कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो उस लिंक को क्लिक करिए, हमारे TELEGRAM के साथ जुड़ जाइए और इस पीडीएफ को वहाँ पर आप डायरेक्टली प्राप्त कर पाएंगे। और इसके अतिरिक्त आपको कुछ और भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।